हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल crackover में स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ लगभग गाड़ी में जो इंजन बे में जितना सारा सेंसर होता है उन सभी के बारे में आपको बताने वाला हूँ। और जितना मैं सेंसर बताने वाला हूँ ये आपका Tata Indigo, Tata Indica Vista, Tata Indica Dicor और आपका सी आर फोर, ये सब सब में जितना सेंसर होता है मैं सब के बारे में बताने वाला हूँ। फ़िलहाल मेरे पास अभी Tata indigo है तो मैं Tata indigo में जितना सेंसर लगा हुआ है उन सब के बारे में बताने वाला हूँ। और साथ में आपको जितना मैं अभी गाड़ी बताया सी आर फोर, डाइकोर और विस्टा, ये सब जो इंडिका है, नॉर्मल जो डी आई वाई जो भी है, सब में जितना सेंसर लगा होता है मैं सबका आपको फ़ोटो भी दूंगा, लोकेशन बताऊंगा कहाँ क्या होता है, किसका काम क्या है और क्या ख़राब होने से क्या प्रॉब्लम आता है उसका भी वीडियो मेरे पास में है। तो मैं इन सब का फ़ोटो आपको सेपरेट में वीडियो के एंड में आपको दिखाऊंगा। पहले मैं आपको बताता हूँ कि इंजन में क्या कौन-कौन सा सेंसर कहाँ लगा हुआ है और किसका क्या इम्पोर्टेंस है और क्या ख़राब होने से कौन सा सेंसर ख़राब हो जाता है तो आपकी गाड़ी में क्या फॉल्ट आएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि आप देख सकते हैं मैं Tata indigo में इंजन के बिल्कुल सामने हूँ। मैंने एयर फिल्टर बॉक्स हटा दिया है और जो FICD होता है देख सकते हैं FICD, इसको मैंने यहाँ से लूज़ करके साइड कर दिया ताकि आपको सेंसर दिखा सकूँ कि कौन सा सेंसर का क्या वर्क है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं आपको ये जो आपका पंप है, इसको हम लोग बोलते हैं high pressure pump. इसका क्या काम होता है कि आपकी गाड़ी में जो डीजल सप्लाई होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये इंजेक्टर है, ये चार इंजेक्टर है, इसका आप सप्लाई देख सकते हैं। यहाँ पे सारा सप्लाई इस यहाँ से आपका देख सकते हैं पाइप, जो, जो भी सारा पाइप लगा हुआ है ना, देख सकते हैं यहाँ से ये डिस्ट्रीब्यूटर इसको बोलते हैं, जहाँ पे ये ब्लू वाला सेंसर लगा है ना, इसको सोलेनॉइड वाल्व बोलते हैं, ठीक है। ये पूरा डिस्ट्रीब्यूटर है, यहीं से आपका जो इंजेक्टर में डीजल है वो यहीं से जाता है, इसी डिस्ट्रीब्यूटर से। अगर ये डिस्ट्रीब्यूटर पूरा ख़राब हो गया तो क्या होता है, गाड़ी में मिसफायरिंग होगा। इंजेक्टर ख़राब होता है तो भी गाड़ी में मिसफायरिंग होता है, लेकिन कभी-कभार क्या होता है ये जो डिस्ट्रीब्यूटर है ये कभी-कभार जाम हो जाता है। अगर आपकी गाड़ी में ख़राब क्या होता है कि पेट्रोल पंप पे अगर आपको डीजल के साथ में केरोसिन मिक्स करके गाड़ी में आपका डाल दिया तो धीरे-धीरे ये प्रॉब्लम आता है, ये डिस्ट्रीब्यूटर भी जाम हो जाता है। तो सिर्फ इंजेक्टर क्लीन ना करवाएं, डिस्ट्रीब्यूटर खुलवाएं, डिस्ट्रीब्यूटर का जो भी आपका पोर्ट है सारा डिस्ट्रीब्यूटर का पोर्ट भी क्लीन कराएं अगर इंजेक्टर क्लीन करवाते हैं तो। तो सबसे पहले अब तो फ़िलहाल हम सेंसर की बात कर रहे थे, तो पंप में आप देख सकते हैं हमारा टोटल मेनली दो सेंसर होता है, ठीक है, और दोनों सेंसर सोलेनॉइड सेंसर होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये, ये देखिए ये ये हम लोग बोलते हैं इसको cam valve sensor, cam valve sensor. इसके ऊपर ये रबड़ का कैप है, मैं आपको इसको निकाल के दिखाता हूँ। ये देखिए, आपको इसको मैं फ़ोटो भी लास्ट में वीडियो के एंड पे सारा फ़ोटो दूंगा, पूरा क्लियर फ़ोटो कि कौन सा सेंसर का क्या साइज़ है। तो देख सकते हैं ये cam-valve sensor है। ये ये जो आपका ब्लू वाला सेंसर देख रहे हैं, ये ये भी आपका solenoid-valve sensor है और ये भी आपका solenoid-valve sensor है। ये क्या होता है, इस पर जब आप बिजली बिजली देते हैं ना बारह वोल्ट का, इस पर भी बारह वोल्ट का सप्लाई और इस पर भी बारह वोल्ट का सप्लाई, तो ये दोनों वाल्व वर्क करते हैं। अगर आपको ये सोलेनॉइड वाल्व के ऊपर अगर वीडियो चाहिए होगा कि ये कैसे वर्क करता है तो मैं उस पर वीडियो डाल दूंगा, आप कमेंट नीचे कर सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं आपको बताता हूँ ये cam-valve sensor का क्या काम होता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये आपका cam-valve sensor है, ये भी आपका solenoid-valve sensor है। ये दोनों आपका प्रेशर रेगुलेट करता है। जो डीजल का जो प्रेशर होता है ना, वो कभी ज़्यादा होता है कभी कम होता है, और उसका रीज़न ये है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं ये आपका cam-valve sensor है और ये आपका solenoid-valve sensor है। ये दोनों आपका प्रेशर रेगुलेट करता है। आप देख सकते हैं इन दोनों का पोजीशन अलग-अलग है। आप देख सकते हैं ये आपका डिस्ट्रीब्यूटर वाला पाइप, ये डिस्ट्रीब्यूटर है जहाँ से इंजेक्टर का पूरा देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूटर आपको दिख रहा होगा। ये आपका डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर में ये सोलेनॉइड वाल्व लगा है। इसमें सिर्फ सिर्फ एक तार है ना, ये एक तार है। इसका ग्राउंड जो होता है ना, जो होता है हम लोग दो दो तार होता है प्लस माइनस, लेकिन इसका जो बॉडी है ना, बॉडी ही माइनस है, ये सिर्फ प्लस वाला वायर है। आप गाड़ी स्टार्ट करके अगर इसको रिमूव कर देंगे तो आपकी गाड़ी बंद हो जाएगी। इसका क्या काम होता है और इसका क्या काम होता है मैं आपको बताता हूँ। ये जो आपका है, ये देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूटर के ऊपर लगा हुआ है। जब क्या होता है, गाड़ी आप स्टार्ट करते हैं तो उसके बाद जब आपका प्रेशर इंजेक्टर, किसी इंजेक्टर में ज़्यादा होता है, किसी इंजेक्टर में कम होता है, तो क्या होता है, रिवर्स आता है। जो आपका डीजल है देख सकते हैं किसी एक इंजेक्टर से बाई चांस, ये रेयरली होता है और कभी कभार होता है, और इसलिए ये सेंसर दिया जाता है ताकि वो जो रिवर्स, जैसे आपका इंजेक्टर में जितना डीजल गया उससे ज़्यादा यहाँ से पंप से अगर रिलीज़ कर दिया है तो वो रिटर्न आ जाएगा वापस। तो वो क्या करता है, तब ये सेंसर सेंस करेगा, उसको यहाँ से वो अलाउ करेगा, जो रिवर्स जो डीजल आया है उसको ये अलाउ करेगा और वापस ये पंप में भेजेगा, ठीक है। अब पंप पंप में क्या काम होता है, एक रिटर्न लाइन होती है ना, तो रिटर्न लाइन क्या करेगा, उसको वापस या तो आपका दोबारा आपका डीजल टैंक में भेज देगा, या फिर अगर पंप में प्रॉपर प्रॉपर प्रेशर नहीं है तो फिर से वो डीजल मतलब ये आपका पंप में ही घूमेगा और फिर उसको रीसर्कुलेट करेगा। तो इसका यही काम होता है। अगर ये सेंसर आपका ख़राब हो गया है तो क्या होगा, गाड़ी आपकी स्टार्ट नहीं होगी, लॉन्ग सेल्फ लेगी। और बहुत लोगों की में प्रॉब्लम आ रहा था लॉन्ग सेल्फ का प्रॉब्लम, तो ये सेंसर भी आप एक बार ज़रूर चेक कराएं। ये सेंसर से भी लॉन्ग सेल्फ का इशू आता है कभी कभार। अगर आपका इंजेक्टर नहीं ख़राब है, बहुत आपने बहुत जगह चेक करा लिया कि भैया इंजेक्टर सही है, प्रेशर सही है, सब कुछ सही है, फिर भी गाड़ी लॉन्ग सेल्फ क्यों लेती है। और कहीं पे भी जैसे होता है ना, आपका गाड़ी ज़्यादा चला नहीं है, इंजन में कोई काम नहीं है, हेड गास्केट सब कुछ सही है, फिर भी आपका अगर गाड़ी लॉन्ग सेल्फ लेता है, इस सेंसर को एक बार ज़रूर चेक कराएं।
तो इसको चेक कराने से आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है मैक्सिमम टाइम पे। और ये सेंसर ब्लू वाला जो सेंसर है ये रेयरली ही ख़राब होता है। क्यों? क्योंकि ये जान सकते हैं यहाँ हाई प्रेशर के लिए यूज़ होता है और इस पर हमेशा ट्वेल्व वोल्ट का पल्स आते ही रहता है। और वो पल्स जो है आपका जो बारह वोल्ट का सप्लाई आता है ना, वो हमेशा नहीं आता कंटिन्यूस, जैसे मतलब बिप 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 करके जितना टाइमिंग आता है ना उसके हिसाब से आता है, और वो पल्स आपका ई सी यू कंट्रोल करता है। और आप, आपको अब मैं बताता हूँ ये cam-valve sensor का क्या काम है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेन लाइन है, जो डीजल का मेन लाइन आपका जो डीजल फिल्टर से जो मेन लाइन यहाँ आया है ये इसका है, यहाँ से ये अंदर जाता है, ठीक है, यहीं से ये अंदर जाता है। और क्या होता है जब यहाँ पे प्रेशर क्रिएट करता है ना, तो यहाँ पे ये क्या काम करता है, जब आपका मान लीजिए प्रेशर ओवर प्रेशर हो गया, ठीक है, एक तो हो गया इंजेक्टर के बाहर का प्रेशर, मतलब यहाँ से रिलीज़ हुआ, इसके आगे का प्रेशर वो ये चेक करेगा। और ये cam-valve sensor क्या चेक करेगा, आपका जो पंप में कितना प्रेशर है। अगर ये जो सेंसर है, ये जो cam-valve sensor है, ये ख़राब हो जाता है ना, तो गाड़ी में क्या होता है, जो पंप है आपका, पंप में जो प्रेशर बना है वो प्रेशर सही से वो बताएगा नहीं, ईसीयू भी रीड नहीं कर पाएगा कि पंप में कितना प्रेशर है। और आपका जो अंदर जो डैशबोर्ड का लाइट है वो इसी के कारण आता है। अगर आपका फ्यूल पंप का जो लाइट दिखाता है ना कि ऑयल प्रेशर इज़ लो, तो ये सेंसर ख़राब हो गया है, तो इसको आप चेंज कराइए। और एक बात, अगर ये ख़राब है ना, गाड़ी में जो नॉकिंग साउंड होता है cut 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 ऐसा, मैं उसका भी अभी वीडियो आपको प्ले करके दिखाता हूँ और आप उसमें देख सकते हैं कि गाड़ी का कैसा नॉइज़ है, कट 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 ऐसा साउंड आ रहा है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, आपको अभी मैंने दिखाया कि कैसा साउंड आता है अगर ये cam-valve sensor ख़राब है तो आपको इस इस सेंसर को कैसे चेक करना है मैं आपको बताता हूँ। ये जो सेंसर आप इसमें देख सकते हैं, ये इसका कपलर है, ठीक है। इस कपलर को आप निकाल दीजिए। गाड़ी पहले आपने स्टार्ट किया, उसके बाद ये जो कपलर है, इस कपलर को, ये जो कपलर है, सॉरी, ये जो कपलर है, इस कपलर को आप निकाल दीजिए। और अगर आपको गाड़ी का जो नॉइज़ है, जो कटकटाहट वाली साउंड है, उस साउंड में अगर आपको चेंज ज़्यादा नज़र नहीं आता है, मतलब आपको लगता है कि थोड़ा सा बढ़ा और साउंड, या थर्टी टू फोर्टी परसेंट हल्का सा बढ़ा, तो आपको क्या करना है, अगर उतना बढ़ता है तो मतलब ये सेंसर ख़राब हो गया, या फिर साउंड में कोई भी चेंज नहीं आता है तो भी ये सेंसर ख़राब है। आप इस सेंसर को निकाल देंगे तो गाड़ी का जो कटकटाहट वाला साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, cut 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 ऐसा करेगा तो कड़कड़ाता है इंजन। तो इसको इसी तरह चेक करना है फ्रेंड्स। तो पंप में इतना ही था। और पंप के ऊपर एक और चीज़ मैं बताता हूँ, देखिए इसको हम लोग बोलते हैं पोटेंशियोमीटर, इसको हम लोग Throttle Position Sensor भी बोलते हैं, है ना, TPS sensor इसी को बोलते हैं। इसको पोटेंशियोमीटर जनरली बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये रेजिस्टेंस पे वर्क करता है। पोटेंशियो पोटेंशियोमीटर का मतलब ही रेजिस्टेंस होता है और ये रेजिस्टेंस पे ही वर्क करता है और इसका नाम TPS है, Throttle Position Sensor. इसका क्या काम होता है, देखिए आपका ये जो FICD है ना, अब मैं इसको घुमा के आपको यहाँ फ़िलहाल कर देता हूँ। ये देखिए, ये आपका FICD हो गया, ये आपका FICD हो गया, ये TPS हो गया। जब आप AC ऑन करते हैं तो ये क्लच, ये जो आपका क्लच है, ये क्लच घूम जाता है ऐसे। देखिए ये क्लच ऐसे मूव करता है, देख सकते हैं ये क्लच आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे ये क्लच ऐसा मूव करता है। गाड़ी जब स्टार्ट करेंगे तो ऑटोमेटिकली इस साइड रहेगा, जब AC ऑन करेंगे तो ये ऐसे हो जाता है, ठीक है, यहाँ से रिलीज एयर हो जाता है। अगर आपका ये पोटेंशियोमीटर ख़राब है तो क्या होगा, आपका जो क्लच का टाइमिंग होता है ना वो सही से नहीं चलेगा। अभी तो जो फ़िलहाल जो नया गाड़ी आ गया उसमें क्या है, AC में इलेक्ट्रिक क्लच होता है, उसमें आपका वोल्टेज के थ्रू कंट्रोल होता है, आपका ECU उसको कंट्रोल करता है। लेकिन जो मैकेनिकल आपका जो पूरा पार्ट है ना इसमें, तो इसमें आपका पूरा मैकेनिकली ही कंट्रोल होता है। बट इसमें ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल इसलिए दिया गया है क्योंकि आपका जो डीजल है ना, एसी, ऐसा नहीं कि एसी आपको जितना देर आप गाड़ी चलाएं उतना देर आपका एसी चलते रहे तो आपका गाड़ी का माइलेज ऑटोमेटिकली कम होगा। तो ये जो sensor है ये इस ECU को सिग्नल भेजता है कि नहीं अभी गाड़ी का RPM आपका 2500 है, 2600 है, इसका वही उसी के हिसाब से वोल्टेज सेट करते हैं। इसीलिए मैं आपको, बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट भी किया था कि भैया पोटेंशियोमीटर खुद से सेट कर सकते हैं क्या? नहीं, आप इसको खुद से सेट नहीं कर सकते हैं, आपको इसको लुकास के सर्विस सेंटर पे जाके इसको आपको सेट करवाना पड़ेगा और इसको वोल्टेज के थ्रू सेट करते हैं। और मैं उसका सोच रहा हूँ वीडियो डालने का, तो मैं वो अपलोड करूँगा, फ़िलहाल अभी तो नहीं कर रहा बट करूँगा। और ये आपका TPS sensor है। क्या होता है जब आपका AC ऑन हुआ, पंप लोड में आया, उसके बाद क्या होता है, कुछ टाइम के बाद में AC कट ऑफ होता है, तो वो AC यही पोटेंशियोमीटर उसको कट ऑफ करता है। और जब आप गाड़ी चलाते हैं, गाड़ी जब रनिंग कंडीशन में होती है तो प्रेशर का आप जैसा देख सकते हैं ये पूरा टाइमिंग बेल्ट पे चढ़ा हुआ है ना, ये टाइमिंग बेल्ट पे चलता है पंप। जब RPM ज़्यादा होता है तो ये पंप भी काफ़ी ज़्यादा स्पीड से चलता है और ये एक्सेलरेटर भी ऐसे आगे बढ़ा रहता है। तो आपका जो RPM sensor है, देख सकते हैं वहाँ पे RPM sensor लगा हुआ है, मैं आपको वो भी sensor बताऊँगा। वहाँ पे RPM sensor है और ये TPS sensor दोनों साथ में वर्क करते हैं, ECU को सिग्नल भेजते हैं। RPM के हिसाब से ये बताता है कि थ्रॉटल का ये जो लीवर का पोजीशन कहाँ पे है। तो अगर ये बताता है कि भैया हाँ लीवर आपका थर्टी परसेंट पे है, फोर्टी परसेंट पे है, तो देखता है कि गाड़ी का टेम्परेचर कितना है। देखेगा कि गाड़ी का टेम्परेचर ज़्यादा है तो आपका जो TPS है वो सिग्नल भेजेगा ECU को। तो आपका जो TPS sensor है वो सिग्नल भेजेगा ECU को और आपका AC ऑटोमेटिकली कट हो जाएगा, AC कूलिंग नहीं करेगा। और क्या होगा, जब देखेगा कि टेम्परेचर बिल्कुल सही है, गाड़ी का आइडलिंग भी बिल्कुल सही है, प्रेशर सही है, तो क्या करेगा, ऑटोमेटिकली इसको चालू कर देगा। ये जब भी यहाँ पे कुछ चेंज होता है ना, ECU कंट्रोल करता है इसको।
और ईसीयू ऑटोमेटिकली आपका एसी को कट ऑफ कर देता है। तो अगर पोटेंशियोमीटर ख़राब है तो क्या क्या प्रॉब्लम आएगा? तीन प्रॉब्लम आते हैं। पहला प्रॉब्लम, एसी का ये जो पाइप है ना, ये पाइप हीटिंग करेगा काफ़ी ज़्यादा, आप इसको छू नहीं पाएंगे, लगेगा कि एकदम काफ़ी ज़्यादा हीट हो गया ये पाइप। ये एसी का पाइप है, ये काफ़ी ज़्यादा हीट होता है। ये ज़्यादा हीट नहीं होना चाहिए, नॉर्मल हीट होता है बट ज़्यादा हीट नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा ओवर हीट हो रहा है मतलब पोटेंशियोमीटर सही से वर्क नहीं कर रहा है, इसका वायरिंग कहीं फॉल्ट है। इसमें टोटल तीन तार होता है, ये थ्री टर्मिनल डिवाइस है। तो इसका पोटेंशियोमीटर को हम लोग चेक करते हैं, वो उसका अलग वीडियो है, मैं उसको अपलोड करूँगा। बट अगर ये पोटेंशियोमीटर ख़राब है, पहला तो मैंने बताया ये पाइप ओवर हीट होगा, इस एसी सही से कूलिंग नहीं करेगा। दूसरा बात, आप जब गाड़ी चलाएंगे तो अचानक से पिकअप ड्रॉप कर जाएगा गाड़ी का, है ना। मतलब गाड़ी चलाएंगे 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 चलाएंगे, साठ सत्तर हुआ, किसी गियर में आपको ज़्यादा पिकअप लग रहा है, किसी गियर में आपको कम पिकअप लग रहा है, पोटेंशियोमीटर का फॉल्ट हो सकता है। तीसरा रीज़न, मतलब तीसरा फॉल्ट क्या होता है पोटेंशियोमीटर ख़राब होने से। पोटेंशियोमीटर ख़राब रहेगा आपका, FICD तो वर्क करेगा बट आपका एसी वर्क नहीं करेगा। क्या बोल रहा हूँ, FICD work करेगा, आपको यहाँ पे लीवर घूमने का आवाज़ आएगा, पंप भी लोड लेगा, लेकिन कूलिंग नहीं करेगा और ना ही ये गर्म होगा। तो पोटेंशियोमीटर चेंज कराएं, आपको सब कुछ सुनाई देगा। जैसे मैं मैं बताया कि आप एसी ऑन करेंगे, कट से आवाज़ आती है, पंप लोड आता है, ये लीवर इस साइड मूव जा घूम जाता है ना। अगर ये लीवर भी इधर घूम रहा है, पंप भी लोड ले रहा है, तो पोटेंशियोमीटर ख़राब है अगर कूलिंग नहीं कर रहा है। तो कूलिंग का क्या क्या रीज़न होता है? पहली बात, अगर आपका एसी का गैस पूरा फुल है तभी इसको चेक कराएं, नहीं तो अगर एसी का गैस फुल नहीं है तो एसी गैस फुल करवा ले, उसके बाद पोटेंशियोमीटर को टेस्ट करें। तो पंप में टोटल तीन sensor था जो कि मैं बता चुका हूँ।
तो फ्रेंड्स, मैंने आपको बता दिया कि पंप में कितने sensor होते हैं। पंप में टोटल तीन ही sensor होते हैं, मेनली दो sensor होते हैं। ये पोटेंशियोमीटर तो सिर्फ उसका थ्रॉटल बॉडी का पोजीशन बताने के लिए होता है। तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया, मैं इसको यहीं पे ख़त्म कर रहा हूँ और जो बाकी sensor है उस पर मैं सेपरेट और वीडियो अभी अपलोड कर रहा हूँ साथ में। फ़िलहाल अभी मैं आपको फ़ोटोज़ दिखा देता हूँ, जो cam-valve sensor है उसका और जो solenoid valve sensor है उसका और पोटेंशियोमीटर का जो फ़ोटो है मैं आपको अभी दिखा देता हूँ, देख लीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए। कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो चलिए, thank you once again for watching my video. जय हिंद, जय भारत।